लखनों में समाजवादी पार्टी ने बूथ कमेटियों के सदस्वे प्रवारियों का सम्मेलन आईजित किया इस दोरान राजी मंद्री प्रोफेसर अभशेक मिश्रा ने बूथ प्रवारियों के महा सम्मेलन में शिरकत की उन्होंने कहा कि 2017 में सभाविकास के नाम पर फिर सत्ता में आईगी 13 सितंबर को बकरीद के मौगे पर पुराने लखनों में करीब 4000 से लेकर डिड़ लाग तक के बकरे बाजार में बिकने को तयार है वहीं बकरे बेचने के लिए भी आसपास के जिलों से वैपारियों का ना शुरू हो गया लखनों में आजकर हरी सबजियों के साथ आलू, प्याज वा टमाटर के दाम सस्ते होने की चर्चाएं जोरो पर है पिछले कुस दिनों में सबजियों के दाम गिरे हैं जिसकी वज़ा से किसानों के साथ थोग वैपारी भी काफी नाराज है लटनोंवे बिजेपी ने बिएसपी सुप्रीमो मायवती की इलाबाद में हुई रैली को असफल बताया है साथी आम जंदा को इसे असफल बनाने के लिए धन्यवाद भी दिया बिजेपी ने पिएम मोदी पर मायवती के आरोकों को उनकी बॉखलाहट बताया है बिएसपी रैली को इलाबाद के परेट गाउंड में संबोधित करते हुए मायवती ने कहा कि कॉंग्रेस का अपर कास्ट को आरक्षन देने का वादा चलावा है साथी पीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा कि पियम मोदी ने अब तक जो वादे किये हैं वो पीपूरे नहीं किये इन दिनों सभापुरे प्रदेश में बूठ कारकरता संबेलेन की मुहीम चला रही है मत्रा में भी बूत कारकरता सम्मेलन आयुजित किया गया जिसमें दर्जा प्राप्त राजमंत्री हुलास राई सिंगल के साथ राजसभा सांसत विशंबर निशास्त्रा मिल हुए फरुकबाद के राजेपूर इलाके में तीन दिनों से गायव छात्रा का अजजला शव मिल्ले से संसरी फैल गई वहीं पुलिस शव मिल्ले के बाद से सीमा विवाद को लेकर पाच घंटे तक उलजी रही अपना दलगी राष्ट्री अध्यक्ष वकेंद्री सौसमंत्री अनुप्रिया पटेल ने प्रेस कॉनफरेंस के दौरान कहा कि प्रदेश में डॉक्टरों की कमी है जिसे बहुत ही जल्द पूरा किया जाएगा कें सरकार देश में 11 एम्स बनाने जा रही है जहां 1100 डॉक्टरों की तैनाथी की जाएगी बदायू में बस्पा महासेचेव नसीमोदिन सिद्धिकी ने सदर विधान सबा छेत से विधान सबा उमीदवार घोशित कर दिया बस्पा कारकता संबेलन को संबोधित करते हुए उन्होंने बुपेंदर सिंग कुर्मी को प्रत्याशी घोशित किया है